हरी कुष्णा तो वेदी के सभी दाश्रों को का मैं आज के वीडियो में स्वागत करती हूँ अबे सभी लोग जो पहली बार हमाई चानल से जुर रहे हैं हम अपने चैनल पर वेदी काल्चर, हिस्ट्री, लाइस्टैल और वेधिक साइन से रिलेटेअड फीडियो एप्लोड करते हैं जो स्क्रिप्चर बेज्ड होते हैं तो आज का वीडियो पिछले वीडियो का कौन्टिनुशन में है पिछले वीडियो में हमने कुछ सवाल लिये थे जो कि थे भगवत गीता पढ़ने के दौरान जो लोग हमसे सवाल करते हैं उनका आंसर हमें पता होना चाहिए उसके उपर तो हमने पिछले चार सवालों के जवाब लिये थे अब आज हम उसी को कॉंटिन्यू करें तो हमने जो पिछले सवाल लिये थे कि भगवत गीता क्यों पढ़नी चाहिए क्या शादिशुदा लोग भगवत गीता पढ़ सकते क्योंकि उससे वराग्या आता है किस एज में भगवत गीता पढ़नी चाहिए और भगवत गीता पढ़ने से घर में लडाईया होती है इन सभी भ्रहमित करने वाले सवालों के हमने पिछले वीडियो में answers discuss किये थे आईए लेते हैं बगला सवाल गीता में बात होती है योग की क्योंकि गीता में योग के बारे में जादा दिया गया है तो योगा अभ्यास करके योग सीख कर ही इनर सोल को हम फरमात्मा से जोड सकते हैं तो इसमें किताबी पढ़ने की या मंदर जाने की क्या ज़रूत है बहुत अच्छा सवाल है देखे भगवर गीता के chapters में जो योग की बात हुई है वो है कर्म योग ज्यान योग और भक्ती योग के बारे में कर्म योग मतलब जिस भी वर्ण के अनुसार आप कारे कर रहे हैं अपने कारे से पीछे ना हटके उस कारे को निरंतर करें यह है कर्म योग ज्यान योग मतलब ग्रंथों से ज्यान अर्जित करें और सही गलत का भेद करके लाइफ कैसे जीनी है धर्म के मार्ग पर ये सीखें और भक्ती योग अंत में हमारे पंच तत्व को परमात्मा में मिलीन होना होता है और हमारी आत्मा की शुद्धी के लिए, हमारी आत्मा को गोलोक रिंदावन पहुचाने के लिए हमें भगवान की भक्ती ही एक ऐसा मार्ग है जो शुद्ध कर सकती है तो भक्ती होगा क्योंकि आप सभी ने सुना होगा कि रावन को प्रकंड पंडित माना जाता था दूशित कर्मों की चलते, वो भक्ती नहीं कर पाया और उसने भक्ती नहीं की, इसलिए उसका अंत कैसा हुआ, यह हम सभी को पता है, तो यही उधारन देते हुए मैं आपको समझाना चाहूंगी, कि जो भगवत गीता है, it's not only about physical योगा, जो हम सीखते हैं, classes में जाकर, और प योगिक प्रैक्टिस है, but that is not only the meaning of yoga in भगवत गीता, let's move to the next question, भगवत गीता में धर्म का बटवारा होता है, जाती वात को बढ़ारा दिया जाता है, जैसे कि ब्रामन, पेश, चत्री और शूद्र, तो देखिए, यह बहुत ही जादा पूछा जाने माला सवाल है, और लो 44 तक जब आप भगवत गीता पढ़ेंगे, और वो भी किसी प्रमानेक संप्रदाय की भगवत गीता पढ़ेंगे, तो उसमें आपको समझ में आएगा, कि यह धर्म का बटवारा नहीं है, जाती वात बिल्कुल भी नहीं है, वर्ण सिस्टम जो है, वो होता है इन 4 पिलर्स में जो है प्रामन, वैश, शूद्र और शत्रिय, एक ब्रामन का बच्चा अपनी occupational qualities के according शत्रिय हो सकता है, एक शत्रिय का बच्चा अपनी occupational qualities के according वैश या शूद्र हो सकता है, तो आपने कि स्कुल में जन लिया है, वो नहीं डिफाइन करता कि आप ब्रामन, शत्रिय, वै यह हमारा distorted version है जो हमने किताब भगवद गीता से उठाके अपना interpretation लगाकर इन चीजों में division डाल दिया है तो यह जो food डालिये हम इनसानों ने डालिये भगवार ने नहीं डालिये भगवार ने कहा था यह वर्ण सिस्टम है जो की होता है occupation system वर्ण सिस्टम का यह तात्परे होता है अब लेते हैं last but not the least question कि यह एक हिंदू scripture है क्योंकि भगवार न श्रीकृष्न कुद भगवद गीता में बोलते हैं कि मैं संपूर्न श्रिष्टी का पिता हूं सभी जीव उन्होंने यह नहीं का हिंदू जीव मुस्लिम जीव या जन्तू या पौधे उन्होंने का है वे सभी सजीव जो इस श्रिष्टी में हैं वो मेरा ही विस्तार है तो आप प्लीज इन चीजों को ध्यान रखिए और कोई आप से इस तरह के सवाल पूछता है तो आप उन्हें प्यार से समझाते हुए यह answers दे सकते हैं अगर इसी वीडियो से रिलेटेड आपके पास कोई भी सवाल है आप कॉमेंट शेक्षिन में लिक कर हमें जरूर बताइए हम जरूर उस पर रील्स क्रियेट करेंगे